नमस्कार। आज हम राष्ट्रीय एकता दिवस के उपलक्ष्य में ये एक विशेष व्याख्यान श्रृंखला पर चर्चा कर रहे हैं। इस चर्चा में हमें सबसे पहले राष्ट्रीय एकता दिवस के उपलक्ष्य में, क्योंकि ये राष्ट्रीय एकता दिवस का आयोजन जो है वो सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती और उनको श्रद्धा सुमन या उनके जो एकीकरण के प्रयास थे, उन एकीकरण के प्रयासों के आधार पर उनके जन्मदिन पर इसे मनाने का निश्चित किया गया। और हम आज सभी हम उन्हें नमन करते हैं, उनका वंदन करते हैं और अभिनंदन करते हैं और उनके दिखाए गए मार्ग पर चलने का प्रयास करते हैं, क्योंकि एकता में सब कुछ समाहित है। एकता जो है वो बड़े से बड़े लक्ष्य को, बड़ा सा बड़ा जो हमारा लक्ष्य है वो हम प्राप्त कर लेते हैं। आप सबने सुना है, पढ़ा है और देखा भी है। जब कोई भी एक कहानियां आपने पंचतंत्र की कहानियों में या फिर आदर्श जो कहानियां हैं उनमें चंपक नंदन में बचपन में आपने पढ़ा होगा और पंचतंत्र की जो विशेष रूप से कहानियां हैं उसमें आपने पढ़ा होगा कि जब लकड़ी का, जब बहुत सारी लकड़ियों का एक गट्ठर होता है तो उसे आसानी से तोड़ा नहीं जा सकता और बिखेरा नहीं जा सकता, लेकिन एक लकड़ी को तोड़ना बहुत आसान है। तो जो एकता है वो किसी भी परिवार को, संस्था को, राज्य को और राष्ट्र को टूटने नहीं देती है, बिखरने नहीं देती है। लेकिन यदि उस एकता की बजाय आपस में संघर्ष हो जाता है, भाई भाई में, राज्यों में, जातियों के आधार पर, भाषा के आधार पर, धर्म के आधार पर, लिंग के आधार पर, आध्यात्म, राजनीति और अर्थ के आधार पर जब आपस में संघर्ष होता है तो उसके बाद में बिखराव होता है। तो हम सब आइए आज इस उपलक्ष्य पे ये अपने से सभी सभी जितने भी श्रोता और शिक्षार्थी मुझे सुन रहे हैं और हमारे इस CEC के गुरु चैनल पे लाइव देख रहे हैं, वो अपने आप से प्रतिज्ञा करें कि यदि हम सही मायनों में सरदार वल्लभ भाई पटेल को यदि हम नमन करना चाहते हैं और उनके प्रति अपनी कृतज्ञता को ज्ञापित करना चाहते हैं, तो हम सबको खुद से एक प्रॉमिस करना होगा कि राष्ट्रीय एकता पर हम कोई भी कभी भी आंच नहीं आने देंगे। हम जाति के आधार पर, हम धर्म के आधार पर, हम भाषा के आधार पर, राज्य के आधार पर, परंपराओं के आधार पर और राजनीतिक और सामाजिक, आर्थिक, धार्मिक और आध्यात्मिक और सांप्रदायिक जो कारण है उसके कारण हम आपस में संघर्ष नहीं करेंगे, हम सब एकजुट रहेंगे। हमारे में मतभेद हो सकते हैं, लेकिन एकता के नाम पर हम मनभेद नहीं होने देंगे। अब बात करते हैं हम कि राष्ट्रीय एकता की आवश्यकता क्या है। अखिल भारतीय राष्ट्रीय एकता सम्मेलन में बोलते हुए श्रीमती इंदिरा गांधी जी ने कहा था, जब जब भी हम असंगठित हुए हैं, हमें आर्थिक और राजनीतिक रूप में इसकी कीमत चुकानी पड़ी है। जब जब भी विचारों में संकीर्णता आई है, आपस में झगड़े हुए हैं, और जब जब भी नए विचारों से अपना मुख मोड़ा है, हानि हुई है और हम विदेशी शासकों के अधीन हो गए हैं। आज इतने वर्षों के बाद भी श्रीमती स्वर्गीय श्रीमती इंदिरा गांधी जी का जो ये वक्तव्य है वो कितना सारगर्भित है, कितना उस पे उस, उसे वो आत्मसात करने जैसा है कि जब जब भी हम असंगठित हुए हैं, संगठित नहीं हुए हैं, अकेले हुए हैं, अलग-अलग हो गए हैं, हमें आर्थिक और राजनीतिक रूप में इसकी कीमत चुकानी पड़ी है। जब जब हमारे विचारों में संकीर्णता आई है, कैसी संकीर्णता? जाति के नाम पर, धर्म के नाम पर, आ, आ, जा, आ, आ, भाषा के नाम पर, राज्य की सीमाओं के नाम पर, प्रांत के नाम पर, सामाजिक रीति रिवाजों के नाम पर, किसी भी कारण से जब हमारे विचारों में संकीर्णता आई है तो आपस में झगड़े हुए हैं। और जब कभी नए विचारों से अपना मुख मोड़ा है तो बहुत हानि हुई है। नए विचारों में मैं आपसे यहाँ ये मैं आपको स्मरण करवाना चाहूंगी, बताना चाहूंगी कि कल्पना कीजिए, अभी गां-, श्रीमती गांधी ने कहा था कि हम विदेशी शासकों के अधीन हो गए हैं। जब जब भी ऐसा हुआ है, असंगठित हुए हैं, चाहे विचारों में संकीर्णता आई है, चाहे फिर हमने नई, नए विचारों से अपना मुख मोड़ा है। कल्पना कीजिए कि 2020 में जब कोरोना वायरस ने भारत में दस्तक दिया और जब कोरोना से हम सारे के सारे महामारी से त्रस्त थे, ग्रस्त थे और पीड़ित थे, उस समय यदि हमने नए विचार, नई तकनीकी, नए प्रयोग, नए संसाधन, नई चीजों को यदि हमने उनसे मुख मोड़ लिया होता तो निश्चित रूप से उसकी हमें व्यक्तिगत रूप से भी और राष्ट्रीय रूप में भी हमें उसकी हानि होती। और जब हम इस प्रकार से जब टूट जाते हैं तो वहां बहुत परेशानी होती है, दूसरों के अधीन हम हो जाते हैं। एक कहावत भी है कि घर का भेदी लंका ढाई। यदि घर की बात को घर तक सीमित रखा जाए और जब राष्ट्रहित की बात आए तो सारे आपसी मतभेद, मनभेद और संघर्षों को भुला करके राष्ट्रहित को हमें ऊपर रखना होगा। अखिल भारतीय राष्ट्रीय एकता सम्मेलन में जब बोलते हुए श्रीमती गांधी जी ने जब ये अपनी बात कही थी, तब हमें उस समय और आज हमें सदैव ये याद रखने की आवश्यकता है कि एकता में, अनेकता में एकता बहुत जरूरी है। राष्ट्रीय एकता के मार्ग में बाधाएं कौन-कौन सी हैं, इस पर भी हमें विचार करना होगा, क्योंकि अब तक के उद्बोधन में और हम बात कर रहे हैं कि राष्ट्रीय एकता होनी चाहिए, राष्ट्रीय एकता की आवश्यकता क्यों है, राष्ट्रीय एकता क्यों जरूरी है। तो अब राष्ट्रीय एकता के मार्ग में बाधाएं कौन सी हैं, कारण कौन से हैं और उनका निवारण कैसे किया जा सकता है, इस पर भी हमें आपस में विचार विमर्श करना होगा। राष्ट्रीय एकता की भावना का अर्थ मात्र ये नहीं है कि हमारा संबंध राष्ट्र से ही है। राष्ट्रीय एकता के लिए एक दूसरे के प्रति मजबूत भाईचारे की भावना का होना बहुत जरूरी है, नितांत आवश्यक है। यहाँ पर ये स्पष्ट कर देना श्रेष्ठ होगा कि केवल विचारों से नहीं अपितु आचरण और व्यवहार से भी राष्ट्र प्रेम और एकीकरण का प्रदर्शन होना चाहिए। देखिए, हम, आप श्रोता और मैं वक्ता, आप और हम सब शिक्षा और ज्ञान से जुड़े हुए हैं और ज्ञानार्जन को बांट रहे हैं, ज्ञान का आदान प्रदान हम कर रहे हैं। हम राजनीतिज्ञ नहीं हैं, हम यहाँ भाषण नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ पर व्याख्यान कर रहे हैं, विचारों को बांट रहे हैं, समझ रहे हैं, उसकी सारगर्भिता को देख रहे हैं। तो ये कहना यहाँ इसलिए आवश्यक है कि केवल राष्ट्र प्रेम, राष्ट्र प्रेम, राष्ट्र प्रेम और राष्ट्रीय एकता की बातें करने से काम नहीं चलेगा, अपितु प्रत्येक भारतीय नागरिक को विचारों के साथ साथ स्वयं के आचरण और व्यवहार से भी राष्ट्र प्रेम और एकीकरण का प्रदर्शन करना होगा। स्वतंत्रता प्राप्ति के उपरांत ऐसी अपेक्षा की गई थी कि अब पारस्परिक भेदभाव की समस्या समाप्त हो जाएगी।
उन्नीस सौ सैंतालीस में जब विदेशी आक्रांताओं से और अंग्रेजी शासकों से, ब्रिटिश सरकार से जब बहुत संघर्ष के बाद, बहुत आहुतियों के बाद हमारा जब भारत, हमारे जो स्वतंत्रता सेनानी थे, उन्होंने जो स्वतंत्रता प्राप्त हुई, तो सबके मन में ये अपेक्षा थी कि अब अब बाहर का कोई नहीं है, हम सब भारतीय हैं और हमारी पारस्परिक जो भेदभाव की समस्या जो थी वो समाप्त हो गई है। किंतु बहुत ही दुखद शब्दों में या दुर्भाग्यपूर्ण रहा कि सांप्रदायिकता, क्षेत्रवाद, जातिवाद, अज्ञानता, अशिक्षा और भाषागत अनेकता ने अभी भी देश के नागरिकों को अपने वश में कर रखा। राष्ट्रीय एकता को खंडित करने वाले कारकों की जानकारी अति आवश्यक है, जिससे उनका निवारण किया जा सके। तो जब हम बात कर रहे हैं कि ऐसे कौन-कौन से कारक हैं, ऐसे कौन-कौन से कारण हैं जिनके कार, जिसके कारण राष्ट्रीय एकता के मार्ग में वो रुकावट है या बाधा उत्पन्न कर रहे हैं, तो सबसे पहले जो मेरे मन मस्तिष्क में, मेरे जहन में जो एक शब्द निकल कर आता है वो है सांप्रदायिकता। राष्ट्रीय एकता के मार्ग में सबसे बड़ी रुकावट है सांप्रदायिकता की भावना। ये एक ऐसी बुराई है जो मनुष्यों में आपसी फूट डालती है, मित्रों के मध्य घृणा और भेद की दीवार खड़ी कर देती है, भाई से भाई को अलग कर देती है और अंततः समाज के टुकड़े कर देती है। मैंने कहा कि बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है कि इस समस्या को समाप्त करने के लिए जितना अधिक प्रयास किया जा रहा है, ये रोग उतना ही अधिक बढ़ रहा है। स्वार्थ में लिप्त राजनीतिज्ञ संप्रदाय के नाम पर भोले भाले लोगों की भावनाओं को भड़काकर अपना स्वार्थ सिद्ध करने में लगे रहते हैं। और केवल यहाँ पे हम राजनीतिज्ञों को ही दोष नहीं दे सकते। हमारा जो मीडिया है, पत्रकारिता है, वहां भी कहीं ना कहीं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, वहां भी कहीं ना कहीं इस प्रकार की जो घटनाएं हैं, जो संप्रदाय संप्रदाय के आधार पर, संप्रदाय के नाम पर जो संघर्ष हो रहे हैं, उनको हम बढ़ा चढ़ाकर दिखा देते हैं, बता देते हैं। मेरा आप सबसे अनुरोध है, आप सभी श्रोताओं से मैं निवेदन करना चाहती हूं आज के इस विशेष अवसर पर कि आप देखिए, समझिए, लेकिन अपने विवेक से, अपने विवेक से इस धारणा को मत भूलिए कि भारत के वैचारिक जो आधारशिला है वो वसुधैव कुटुंबकम है और भारत में अनेकता में एकता है।
अब ऐसे में जब भावनाओं को भड़काकर स्वार्थ सिद्ध करने में लोग होते हैं तो होता क्या है? परिणाम होता है कि देश का वातावरण विषाक्त होता, जहरीला हो जाता है। लोगों के मन में एक दूसरे के प्रति घृणा उत्पन्न होने लगती है। एक दूसरे के प्रति लोग अपनी भाषा में जहर उगलने लगते हैं। यदि राष्ट्र को एक सूत्र में बांधे रखना है तो सांप्रदायिकता, विद्वेष, स्पर्धा, ईर्ष्या आदि राष्ट्र विरोधी भावों को मन से दूर रखना होगा और देश में सांप्रदायिक सद्भावना जागृत करने होगी। सांप्रदायिकता के बाद जो दूसरा कारण मुझे नजर आता है या मैं जो समझ पा रही हूं, जिसकी चर्चा आपके साथ करना चाहती हूं, वह है भाषागत विवाद। भारत बहुभाषी राष्ट्र है। देश के विभिन्न प्रांतों के अलग-अलग बोलियां हैं और अलग-अलग भाषाएं बोली जाती हैं। प्रत्येक नागरिक निज भाषा और उस भाषा पर आधारित साहित्य को ही श्रेष्ठ मानता है। इस कारण से भाषा पर आधारित अनेक विवाद खड़े हो जाते हैं तथा देश की अखंडता भंग होने का खतरा बढ़ जाता है। राष्ट्रीय एकता के लिए सभी भाषाओं का सम्मान सभी नागरिकों को निरंतर करना चाहिए। जब भी कोई व्यक्ति अपनी क्षेत्रीय और मातृभूमि के मोह के कारण दूसरी भाषा का अपमान अथवा उसकी अवहेलना करता है तो वह जाने अनजाने राष्ट्रीय एकता पर प्रहार करता है। होना तो ये चाहिए कि अपनी मातृभाषा को सीखने के बाद हम संविधान में स्वीकृत अन्य प्रादेशिक भाषाओं को भी सीखें तथा राष्ट्रीय एकता की भावना के विकास में सहयोग प्रदान करें। हमने चर्चा करी कि राष्ट्रीय एकता में कौन-कौन सी बाधाएं हैं और मैंने आपको बताया कि सांप्रदायिकता सबसे बड़ा बड़ी एक बाधा है। उसके बाद में हमने बात करी कि सांप्रदायिकता के उपता, उप, उपरांत भाषागत विवाद है। और अब जो मुझे आपके साथ में चर्चा करनी है, बताना है, वो है प्रांतीय अथवा प्रादेशिकता की भावना। प्रादेशिकता की भावना भी राष्ट्रीय एकता के मार्ग में बाधा उत्पन्न करती है। राष्ट्र एक संपूर्ण इकाई है।
कभी-कभी यदि किसी अचल राज्य या प्रांत में विशेष के निवासी अपने निज हित और स्वार्थों के कारण पृथक अस्तित्व की मांग करते हैं तो निश्चित रूप से वे राष्ट्रीय परिभाषा को सही अर्थों में समझने के नहीं समझने के कारण ऐसा असम्य अपराध करते हैं। यानी राज्य और प्रांत अपने निजी हितों के कारण पृथक राज्य की, पृथक प्रांत की जब कल्पना करते हैं, सोचते हैं, विचारते हैं, तो वहां पर वो जाने अनजाने में अक्षम्य अपराध कर लेते हैं। लेकिन इस प्रकार की मांग से राष्ट्रीय एकता और अखंडता का विचार ही समाप्त हो जाता है। भारत के सभी प्रांत राष्ट्रीयता के सूत्र में आबद्ध है, उनमें अलगाव संभव नहीं। राष्ट्रीय एकता के इस प्रमुख तत्व को नागरिकों को अपनी दृष्टि से ओझल तथा मन मस्तिष्क से विस्मृत नहीं होना देना चाहिए, क्योंकि राष्ट्र संपूर्ण है और प्रांत एवं प्रादेशिका उसमें समाहित है। तो हमने बात करी कि राष्ट्रीय एकता जो है उसमें बाधाएं कौन-कौन सी है और अब हमारे प्रयास क्या है। राष्ट्रीय एकता की दिशा में हमारे प्रयास क्या है, हम ऐसे कौन से प्रयास करें। आज के इस विशेष अवसर पर इस व्याख्यान में आप और हम ऐसे क्या प्रतिज्ञा करें, कौन से प्रयास करें कि राष्ट्रीय एकता केवल मनाने के लिए नहीं हो और जो स्वतंत्रता के बाद हमारे स्वतंत्रता सेनानियों ने, हमारे राजनीतिज्ञों ने, हमारे जो नेताओं ने, एक उनके जहन में, एक नागरिकों के मन में एक विचार आया था कि अब तो सब हम अपने हैं, बाहरी आक्रांता चले गए हैं, तो हमारे बीच में कोई मतभेद नहीं रहेगा। लेकिन जाने अनजाने में जो आज भी है उसके लिए हमारे पास प्रयास क्या है, इस पर चर्चा करते हैं। हमारे देश के विचारक, साहित्यकार, दार्शनिक, शिक्षाविद, वैज्ञानिक एवं समाज सुधारक अपने अपने जीवन में निरंतर इस बात के लिए प्रयत्नशील रहे हैं कि वो देश के भाईचारे, सद्भावना और एकीकरण की आवश्यकता बनाए रखेंगे। अलगाव तथा विभाजन की भावनाएं पारस्परिक तनाव तथा विद्वेष की दीवारों को समाप्त कर देंगे। किसी भी विभिन्न राज्यों, लेकिन फिर भी विभिन्न राज्यों में तथाकथित निजी हितों के पोषक, निजी हितों के पोषक यानी जिस जो नागरिक जीवन में अपने हित को सबसे ऊपर रखता है, अपने हित का पालन पोषण करता है, अपने हित को आगे रख करके कोई भी कार्य करता है, ऐसे लोगों को मैंने निजी हितों के पोषक नाम से संबोधित करा है। निजी हितों के पोषक अलगाववादी मानसिकता वाले लोगों द्वारा एकीकरण की जड़ों पर प्रहार करते हुए दुष्कर्म किया जाता है। मैं अपने शब्दों को पुनः दोहरा देना चाहती हूँ कि विभिन्न राज्यों में तथाकथित निजी हितों के पोषक अलगाववादी मानसिकता वाले जो लोग हैं उनके द्वारा एकीकरण की जड़ों पर प्रहार किया जाता है। तो यह हमारा हुआ राष्ट्रीय एकता। अब राष्ट्रीय एकता के साथ साथ हमने हम समस्याओं का समाधान कैसे करें, क्योंकि केवल ये कह देना कि समस्याओं का समाधान करना राजनेताओं, प्रशासनिक अधिकारियों के स्तर पर है, ये उचित नहीं होगा, क्योंकि समस्याओं का समाधान केवल राजनेताओं और प्रशासनिक अधिकारियों के स्तर पर नहीं हो सकता। उसके लिए हम सबको मिलजुल कर एक प्रयास करना होगा। नागरिकों में फैली निजी स्वार्थ एवं आस पड़ोस आस पड़ोस की जो आत्ममुग्धता की भावना है, उससे उस संसार में व्याप्त जो लोग हैं उन्हें सबसे पहले बाहर निकालना होगा, क्योंकि भावना ही संसार में व्याप्त समस्त विद्वेष और भावना के कारण होती है। अतः जब तक प्रत्येक नागरिका में समानता और एकता की भावना विकसित नहीं हो जाती, तब तक हमें इसके लिए प्रयास करते रहना चाहिए। केवल विभिन्न उपदेशों, यानी मैंने उपदेश दिया, कल कोई और उपदेश देगा, परसों आप उपदेश देने लगेंगे, ऐसा नहीं। केवल विभिन्न उपदेशों, भाषणों एवं राष्ट्रीय गान एवं राष्ट्रीय गीत के माध्यम से ही राष्ट्रीय एकता की भावना का को नहीं बढ़ाया जा सकता। इससे राष्ट्रीय भावना उन्नत नहीं होगी, उत्पन्न नहीं होगी। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय एकता दिवस के आयोजन का का आयोजन किया जाता है और उसका उद्देश्य है कि उसमें हमें राष्ट्रीय एकता बनाए रखती है। इस प्रकार से प्रतिवर्ष राष्ट्रीय एकता के आयोजन में औपचारिकता नहीं, अनौपचारिकता के साथ इसे आगे ले जाना होगा। इस आयोजन से भारतीय जनमानस सरदार पटेल के प्रयासों के प्रति अपनी कृतज्ञता को व्यक्त भी कर सकेंगे और साथ ही साथ उनका धन्यवाद भी कर सकेंगे।
भारतीय जनमानस सरदार पटेल के प्रयासों के प्रति अपनी कृतज्ञता व्यक्त करने के साथ साथ राष्ट्रीय अखंडता और एकता के लिए भी दृढ़ संकल्पित थे। तो इस प्रकार से आज की जो हमारी ये चर्चा है, इस चर्चा में हमने विस्तृत में देखा कि एकता से हमारा अस्तित्व कायम रह जाता है और विभिन्नता से हमारा आ, जो है वो विभिन्नता जो है वो हो भले ही, विभिन्नता से परेशानी नहीं है, लेकिन विभिन्नता में भी एकता होनी चाहिए और अनेकता में भी अनेक एकता होनी चाहिए। तो आज के इस CEC के गुरुकुल चैनल में हमने सरदार वल्लभ भाई पटेल की जो जयंती है, उनका जन्मदिन है, उसके उपलक्ष्य में जो आज हमने एकता दिवस का ये विशेष आयोजन किया है, इसमें हमने पूरे विस्तार से इसकी चर्चा करी है। और चर्चा में साथ ही साथ जो श्रोता मुझे सुन रहे हैं, अधिकांश जो लोग हैं वो शिक्षा ग्रहण करना चाहते हैं, ज्ञान पिपाशु हैं। जितने भी मुझे श्रोता सुन रहे हैं उन्हें मैं ये कहना चाहूंगी कि केवल वर्ष में केवल एक दिन थर्टी फर्स्ट अक्टूबर, इकतीस अक्टूबर को हम छोटे मोटे आयोजन करके राष्ट्रीय एकता को बिल्कुल इंटैक्ट नहीं रख सकते, राष्ट्रीय एकता की सुरक्षा नहीं कर सकते। राष्ट्रीय एकता के लिए प्रत्येक भारतीय को अपने जाति, धर्म, भाषा, भाव, लिंग, आध्यात्मिकता, सामाजिकता, सांस्कृतिकता, इन सबको भूल करके, इन सबसे ऊपर उठ करके सर्वप्रथम पहले हमें खुद को उठना होगा। चाहे फिर वो राजनेताओं द्वारा प्रलोभन दिए जाने वाले भाषण हो, नारे हो, या फिर किसी समुदाय के मुखिया के द्वारा अपने समुदाय की स्तुति और दूसरे समुदाय की आलोचना करने का कार्य हो, चाहे फिर वहां प्रांतों की सीमाओं का झगड़ा हो, कोई भी चीज हो, हमें रोकना है। और यदि मान लीजिए कि मैं ये भी आप स्वीकार कर लेती हूं कि हमारा सामर्थ्य रोकने का नहीं है, लेकिन हम रुक तो सकते हैं। हम राष्ट्र की खंडता, अखंडता के लिए, हम राष्ट्र की एकता के लिए किसी को भी प्रहार नहीं करने देंगे। हम कोई भी ऐसा ऐसा आयोजन नहीं करें जिससे राष्ट्र की एकता पर खतरा आए। और हम सबको मिलकर के अपने दैनिक जीवन में प्रतिदिन राष्ट्रीय एकता के संपर्क में, राष्ट्रीय एकता के संदर्भ में हमें कार्य करना होगा। तो इस प्रकार से आप सभी जितने भी हैं विद्यालयों में, जो विद्यालयों और शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े हुए लोग हैं, वो अपने अपने विद्यालयों में राष्ट्रीय एकता यानी एकता के ऊपर हम विभिन्न जो है वो हम स्किट करवा सकते हैं, नुक्कड़ नाटक करवा सकते हैं और हम बिल्कुल दिखा सकते हैं, हम प्ले करवा सकते हैं जिसमें सरदार वल्लभ भाई पटेल और अन्य जो स्वतंत्रता सेनानी है उनका, उनकी भूमिका में ला करके और हम बता सकते हैं आज की युवा पीढ़ी को कि जब हम रियासतों में, छोटी-छोटी रियासतों में बटे हुए थे, जब हम निजी हितों और निजी स्वार्थों को लेकर के आत्ममुग्ध थे, जब हम दूसरे की प्रगति उन्नति से सरोकार नहीं रखते थे, तब हमारे ऊपर विदेशी आक्रांताओं ने आक्रमण किया और हमारे ही राष्ट्र में हमारे ऊपर शासन किया गया। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि प्रत्येक भारतीय के लिए सबसे ऊपर उसके राष्ट्र की एकता है। क्योंकि परिवार के बिना जैसे किसी की परिकल्पना नहीं की जा सकती, वैसे किसी भी राष्ट्र की जो परिकल्पना है वो उसकी एकता के अभाव में नहीं की जा सकती। क्योंकि हम यदि अलग हो जाएंगे, लड़ने लगेंगे, संघर्ष करेंगे, तो जो बाहर ताक लगाए बैठी है जो विभिन्न शक्तियां, हमारे दुश्मन या हमसे आगे बढ़ने की अभिलाषा रखने वाले लोग, वो हमारे घर में सेंध लगा लेंगे और हम इतना बड़ा खतरा मोल लेने की स्थिति में कदापि नहीं है। तो मैं पुनः आपसे कहना चाहूंगी कि आज के इस विशेष उद्बोधन में राष्ट्रीय एकता क्या है, क्यों मनाई जा रही है, आवश्यकता क्या है, उसमें रुकावट के कारण क्या है और हमारे पास एक्शन प्लान क्या है, ये हर एक नागरिक के जहन में ये होना चाहिए। तो आइए इस राष्ट्रीय एकता के दिवस पर पुनः हम सब मिलकर के आ, सरदार वल्लभ भाई पटेल को आ, अपना नमन करते हैं, उन्हें श्रद्धांजलि देते हैं, उनका स्मरण करते हैं और उनके द्वारा किए गए प्रयासों को अपना एक रोड बना करके उस पर चलने का प्रयास करते हैं। और इसी के साथ मैं आप सबको भी, समस्त भारतीय नागरिकों को और समस्त युवा पीढ़ी को, जितने भी श्रोता हैं सबको, मैं इस उपलक्ष्य में सबको राष्ट्रीय एकता की बधाई देती हूँ, आपका अभिनंदन करती हूँ, आपको भी वंदन करती हूँ और इसी के साथ अपनी वाणी को विराम देती हूँ। धन्यवाद।